Hello everyone, I am Pawan from TCML and in this video हम आपसे बात करेंगे stomach bed के ऊपर। एंड देखिए नाम से ही क्लियर है कि stomach bed यानी कि स्टमक का बेड, मतलब कि स्टमक कौन कौन सी चीज़ों के ऊपर रखा होता है। एंड गेस कीजिए कि ये बहुत सारी चीज़ें हैं और इन सभी के ऊपर क्या रखा है हमारा स्टमक। एंड देखिए stomach bed को समझने के लिए आप अपनी नॉर्मल लाइफ पे आइए, मतलब कि जो मैं हूँ किसी बेड पे सोता होऊंगा, ओके, एंड उस बेड को मैं क्या बोलूँगा, पवन नागर बेड, यानी कि पवन नागर कौन से बेड के ऊपर सोता है। ओके, ओवरऑल मुझे बेड के बारे में पढ़ना है जिसके ऊपर पवन नागर सोता है। यहाँ पर क्या पढ़ना है कि मुझे उन सभी स्ट्रक्चर्स को पढ़ना है जिनके ऊपर स्टमक रखा होता है। मतलब मुझे यहाँ पर क्या पढ़ना है, ये नीचे वाली चीज़ें जो भी ये लाल पीली नीली है ना, इन सभी को पढ़ना है। एंड देखिए stomach bed के लिए हमें टोटल एट चीज़ें पढ़नी होती हैं, मतलब एट चीज़ों के ऊपर हमारा स्टमक रखा होता है। एंड जो ये एट चीज़ें हैं इन्हें हमें पढ़ना है सीक्वेंस है, मतलब कि जो मैं सीक्वेंस यहाँ बताऊंगा आठ चीज़ों का, उसे आपको नहीं बिगाड़ना है। एंड सबसे पहले मैं क्या करता हूँ, उन सभी एट चीज़ों के नाम लिख देता हूँ। Then फिर मैं आपको क्या करूँगा, पूरा का पूरा डायग्राम बनाकर उन एट चीज़ों को एक्सप्लेन करूँगा कि किस तरह से ये stomach bed बनाती है। हाँ तो देखिए एट स्ट्रक्चर्स के नाम मैंने यहाँ पर लिख दिए हैं और ये एट स्ट्रक्चर क्या बनाती है, हमारा stomach bed. मतलब कि इन एट स्ट्रक्चर्स के ऊपर हमारा स्टमक ऐसे रखा होता है और जो ये एट स्ट्रक्चर्स हैं इन्हें अप टू डाउन एकदम सीक्वेंस से याद करना है। एंड पहला वाला क्या है, लेफ्ट क्रस ऑफ डायाफ्राम। दूसरा क्या है, लेफ्ट सुप्रा रीनल ग्लैंड। तीसरा क्या है, लेफ्ट किडनी। चौथे नंबर का क्या है, स्प्लीनिक आर्टरी। पांचवें नंबर का क्या है, स्प्लीन, जिसके ब्रैकेट में मैंने लिख रखा है समटाइम, तो इसकी बात मैं अभी करूंगा। सिक्स नंबर का क्या है, पेनक्रियाज। सेवेंथ नंबर का क्या है, transverse mesocolon. And eighth number का क्या है, स्प्लेनिक फ्लेक्सर ऑफ कोलोन। और देखिए ये सारी एट स्ट्रक्चर्स रटने की नहीं है क्योंकि अभी हम यहाँ पर डायग्राम ड्रॉ करने वाले हैं। एंड देखिए मैंने यहाँ पर ये डॉटेड क्या बनाया हुआ है, this is our stomach. Okay, and देखिए मैंने यहाँ पर डॉटेड क्यों बनाया है, क्योंकि जो ये एट चीज़ें होती है ये स्टमक के नीचे प्रेजेंट होती है। ओके, इसीलिए मैंने यहाँ पर डॉटेड बनाया है ताकि आपको समझ में आ जाए कि ये एट स्ट्रक्चर हमारे स्टमक के नीचे है। ओके, एंड सबसे पहला क्या है, लेफ्ट क्रस ऑफ डायाफ्राम। तो देखिए this is our left crus of diaphragm. एक बात ध्यान रखना, यहाँ भी लेफ्ट है, यहाँ भी लेफ्ट है, यहाँ भी लेफ्ट है, राइट साइड का नहीं है, राइट किडनी नहीं है, राइट क्रस नहीं है। क्यों नहीं है? अरे भाई आप खुद सोचिए, जो हमारा स्टमक होता है वह खुद कहाँ होता है, लेफ्ट साइड। ये लेफ्ट साइड है, ये राइट साइड है, इसीलिए हमें लेफ्ट क्रस ऑफ डायफ्राम बोलना है, लेफ्ट सुप्रारीनल ग्लैंड बोलना है और लेफ्ट किडनी बोलना है। ओके, एंड देखिए आपको पता ही होगा कि ये दोनों चीज़ें तो एक ही है, left suprarenal gland, left kidney, of course kidney के ऊपर ही होगी। तो चलिए इन्हें ड्रॉ कर देते हैं। तो ये क्या हो गई हमारी, this is our left kidney एंड इसके ऊपर क्या होगी, this is our left suprarenal gland. Okay, दोनों ड्रॉ कर दी। चौथे नंबर पे क्या है, splenic artery. Yes, and splenic artery कहाँ से निकलती है, हमारे सीलियक ट्रंक से। तो this is our coeliac trunk. Coeliac trunk बोल दीजिए या बोल दीजिए stomach blood supply, and this is very important. And coeliac trunk से एक ब्रांच निकलती है जिसे हम बोलते हैं स्प्लीनिक आर्टरी, एंड नाम से क्लियर है किसे सप्लाई करेगी, हमारी स्प्लीन को। ओके, तो ये हो गया। एंड स्प्लीनिक आर्टरी कहाँ जाएगी, हमारे स्प्लीन में। तो ऑफकोर्स अब मैं क्या करता हूँ, यहीं पर स्प्लीन भी ड्रॉ कर देता हूँ। तो this is our spleen. तो अगला क्या हो गया, स्प्लीन। एंड सिक्स नंबर पे क्या है, पेनक्रियाज। तो यस, आर्टरी के जस्ट नीचे क्या प्रेजेंट होगी, हमारी पेनक्रियाज। तो मैंने यहाँ पर ये पूरी की पूरी पेनक्रियाज ड्रॉ कर दी। ओके, तो ये क्या हो गई, this is pancreas. And pancreas के नीचे क्या है, transverse mesocolon and splenic flexure of colon. देखिए इसके नाम में भी कोलोन आ रहा है, इसके नाम में भी कोलोन आ रहा है, मतलब ये दोनों के दोनों किससे रिलेटेड है, हमारी कोलोन से है। कोलोन यानी कि लार्ज इंटेस्टाइन होता है ना यार, ascending colon, transverse colon and descending colon. Okay, and पहला क्या है, ट्रांसवर्स मीजोकोलोन, दूसरा क्या है, स्प्लेनिक फ्लेक्सर ऑफ कोलोन। तो मैं इन दोनों को यहाँ पर ड्रॉ कर देता हूँ। तो सबसे पहले मैं क्या बना रहा हूँ, this is our transverse colon. And transverse colon जैसे ही नीचे की तरफ जाती है तो इसे हम क्या बोलते हैं, डिसेंडिंग कोलोन। ओके, तो ट्रांसवर्स कोलोन जैसे ही डिसेंडिंग कोलोन हुई तो यहाँ पर एक बेंड बनता है, एक मोड़ बनता है, एंड उसी बेंड को हम क्या बोलते हैं, splenic flexure of colon. Okay, तो this is transverse colon. Transverse colon के बाद एक बेंड बनेगा जिसे हमने बोल दिया splenic flexure of colon, and bend के बाद जो कोलोन है वो नीचे की तरफ जाती है, यानी कि क्या बन गई, डिसेंडिंग कोलोन। ओके, अरे होती है ना यार, ascending colon, transverse colon and then descending colon. I hope आप समझ रहे होंगे। तो अभी मैंने बस कोलोन ड्रॉ की है, यानी कि मैंने स्प्लेनिक फ्लेक्सर ऑफ कोलोन ये ड्रॉ कर दिया। एंड अब मैं क्या ड्रॉ करूंगा, ट्रांसवर्स मीजोकोलोन। ट्रांसवर्स मीजोकोलोन देखिए इसे आप कहाँ पढ़ोगे, मेनली पेरिटोनियम के अंदर। ओके, एंड इसके थ्रू क्या होती है, जो हमारी ट्रांसवर्स कोलोन है, नाम से ही पता लग रहा है कि ट्रांसवर्स कोलोन के लिए क्या होती है, ट्रांसवर्स मीजोकोलोन। ओके, तो ओवरऑल जो ट्रांसवर्स कोलोन है वह ट्रांसवर्स मीजोकोलोन के थ्रू अटैच होती है। तो ट्रांसवर्स कोलोन के पास क्या होगी, ट्रांसवर्स मीजोकोलोन। तो जो मैं रेड रेड लाइनें बना रहा हूँ ये क्या है, this is transverse mesocolon. तो मैं इसको यहाँ पर एरो भी कर देता हूँ। ओके, एंड जो ये कर्वेचर है जहाँ पर ट्रांसवर्स डिसेंडिंग कोलोन बन गया, इस कर्वेचर को हम क्या बोलते हैं, splenic flexure of colon. Okay, and ये तो मैंने बता ही दिया कि ये ब्लू ब्लू वाला ये क्या है, this is our pancreas. Okay, and ये वाली क्या है, this is our spleen. तो ये हमारी स्प्लीन हो गई। जो ये लाल लाल वाली है ये आर्टरी है, इसका नाम क्या है, this is our splenic artery. जो ये है ये क्या है, this is our kidney. तो this is our left kidney, and kidney के ऊपर क्या होगी हमारी left suprarenal gland. I hope आप समझ रहे होंगे। एंड जो यहाँ पर ये है ये क्या है, this is the left crus of diaphragm. Okay, तो ये पूरा का पूरा क्या हो गया हमारा stomach bed. मतलब कि जो हमारा स्टमक होता है वह इन एट स्ट्रक्चर्स के ऊपर ऐसे रखा होता है, इन एट स्ट्रक्चर्स के ऊपर ऐसे रखा होता है। ओके, I hope आप समझ रहे होंगे कि मैंने यहाँ पर स्टमक को डॉटेड क्यों ड्रॉ किया था, क्योंकि इन आठ के ऊपर ऐसे स्टमक रखा होगा। एंड देखिए यहीं से एक MCQ पिकअप होता है और वह क्या है, लेफ्ट गैस्ट्रिक आर्टरी वाला। मतलब कि जो ये गोला है ये क्या है, सीलियक ट्रंक।
ओके, तो मैंने यहाँ लिखा सीलियक ट्रंक। एंड देखिए सीलियक ट्रंक से एक ब्रांच कौन सी निकल रही है, हमारी स्प्लीनिक आर्टरी जो कि स्प्लीन को सप्लाई कर रही है। एंड सीलियक ट्रंक से दूसरी आर्टरी कौन सी निकलती है, this is our left gastric artery. Okay, ये वाली कौन सी है, लेफ्ट गैस्ट्रिक आर्टरी। तो मैं नाम लिख देता हूँ। हाँ तो देखिए मैंने यहाँ पर क्या लिखा है, लेफ्ट गैस्ट्रिक आर्टरी। ओवरऑल मैंने यहाँ पर सीलियक ट्रंक की टोटल दो ब्रांचेज ड्रॉ की है। पहली वाली कौन सी होगी, लेफ्ट गैस्ट्रिक आर्टरी, दूसरी वाली कौन सी होगी, दिस इज स्प्लीनिक आर्टरी। और भी होती हैं, मैंने यहाँ पर सीलियक ट्रंक की सिर्फ दो ही ड्रॉ की है। एंड क्वेश्चन क्या आता है आपको स्क्रीन पे दिख जाएगा। एंड अब आप खुद सोचिए कि जो स्टूडेंट होते हैं ना उसको वन टू थ्री और four, left crus of diaphragm, left suprarenal gland, left kidney और लेफ्ट गैस्ट्रिक आर्टरी, ये चारों ऑप्शन एक साथ दिखते हैं ना, तो वो कंफ्यूज हो जाता है कि यार सर ने बोला था कि सब कुछ लेफ्ट लेफ्ट होता है क्योंकि स्टमक भी लेफ्ट साइड होता है, तो इसमें आंसर क्या होगा फिर। तो देखिए ध्यान रखना, लेफ्ट गैस्ट्रिक आर्टरी ये क्या होती है, this is the branch of coeliac trunk, और लेफ्ट गैस्ट्रिक आर्टरी ये stomach bed नहीं बनाती है। तो आई होप आपको इस क्वेश्चन का आंसर मिल गया होगा कि जो लेफ्ट गैस्ट्रिक आर्टरी होती है वो stomach bed नहीं बनाती है and this is the branch of coeliac trunk. Okay, and देखिए मैं एक बात बताना भूल गया और वो क्या है, स्प्लीन। मतलब कि स्प्लीन के साइड में मैंने क्या लिख रखा है, समटाइम। मतलब हम कभी-कभी स्प्लीन को stomach bed का कंटेंट मान लेते हैं और कभी-कभी स्प्लीन को stomach bed का कंटेंट नहीं मानते हैं, इसीलिए मैंने लिख रखा है समटाइम, मतलब कभी-कभी मान लिया कभी-कभी नहीं माना। ओवरऑल इसका मतलब यूँ है कि जब भी आपको कभी इन एट पॉइंट्स में से कोई पॉइंट हटाना पड़ जाए stomach bed में से, तो सबसे पहले आप क्या हटाएंगे, स्प्लीन, कि स्प्लीन हमारा stomach bed का कंटेंट नहीं होती है, बच्चे साथ होते हैं। ओके, आई होप आप समझ गए होंगे। एंड इसी के साथ हमारी वीडियो यहीं पर फिनिश होती है। बाय।